हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Priyanka learning Classes में। आज हम लोग देखेंगे सीडीपी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि PAPER-1 का है। इसके माध्यम से हम लोग देखेंगे कि पिछले साल कितने सारे क्वेश्चन और किस पैटर्न पे आए हैं, उसका हम लोग रिवीजन भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं सीडीपी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक निम्न में से किससे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानना चाहिए? तो इसका आंसर हम लोग देखें, धैर्य और दृढ़ता का। अगला है, एक शिक्षक अपने लोकतांत्रिक स्वभाव के कारण विद्यार्थियों को पूरी कक्षा में कहीं भी बैठने की अनुमति देता है। कुछ शिक्षार्थी एक साथ बैठते हैं और चर्चा करते हैं कि सामूहिक पठन करते हैं, कुछ चुपचाप बैठकर अपने आप पढ़ते हैं। एक अभिभावक को यह पसंद नहीं आता। इस स्थिति से निपटने का निम्न में से कौन सा तरीका सबसे बेहतर हो सकता है? तो इसका ऑप्शन हम लोग देखें तो इसका आंसर हो जाएगा बी, अभिभावकों को शिक्षक पर विश्वास व्यक्त करना चाहिए और शिक्षक के साथ समस्या पर चर्चा करनी चाहिए। अगला है, वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। अगला है, मन का मानचित्रण संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों के सीखने संबंधी समस्याओं को संबोधित करने का सबसे बेहतर तरीका है, तो इसका आंसर हो जाएगा अक्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना। अगला है, निम्न में से कौन सा शिक्षार्थियों की सृजनात्मकता का पोषण करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रत्येक शिक्षार्थी की अंतर्जात प्रतिभाओं का पोषण करने एवं प्रश्न करने के अवसर पर उपलब्ध कराना। अगला है, पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना आरंभ करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, जो कि ग्यारह वर्ष एवं उससे ऊपर है। अगला है, सीखना समृद्ध हो सकता है यदि, तो इसका आंसर हो जाएगा वास्तविक दुनिया से उदाहरणों को कक्षा में लाया जाए जिसमें विद्यार्थी एक दूसरे से अंतःक्रिया करे और शिक्षक उस प्रक्रिया को सुगम बनाए। अगला है, निम्न में से कौन से कथन को सीखने की प्रक्रिया की विशेषता नहीं मानना चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा शैक्षणिक संस्थान ही एकमात्र संस्थान एक स्थान है जहां अधिगम प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, पांचवी कक्षा के दृष्टिबाधित विद्यार्थी, तो इसका आंसर हो जाएगा के साथ कक्षा में समान रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए और श्रव्य सीडी के माध्यम से सहायता उपलब्ध करानी चाहिए। अगला है, निम्न में से कौन सा बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के संबंध में नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकलना। अगला है, वह कौन सा कथन है जहां बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण। अगला हम लोग देखिए, डैश को एक अभिप्रेरित शिक्षक का संकेतक माना जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना। अगला निम्न में से कौन सा बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा वह जो लंबे निबंधों को बहुत जल्दी रटने की क्षमता रखता है, क्योंकि रोट मेमोराइजेशन को कम हटाने की बात कही गई है एनसीएफ दो हज़ार पाँच में, इसलिए यहाँ निगेटिव हो जाएगा। अगला है, बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय किसको जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा पियाजे। अगला क्वेश्चन है, कृतिका अक्सर घर में ज़्यादा बात नहीं कर, कर, करती, लेकिन विद्यालय में वो काफ़ी बात करती है, यह दर्शाता है कि, तो इसका आंसर हो जाएगा उसके विचारों का विद्यालय में मान्यता मिलती है। अगला, एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं के समझने का प्रयास करना चाहिए, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र इस उद्देश्य के साथ संबंध है? तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षा मनोविज्ञान। अगला क्वेश्चन देखिए, तो अगला है सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा, तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षार्थियों के सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है। अगला है शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यचर्या शब्दावली डैश की ओर संकेत करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं। अगला है निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से आधारित है, तो इसका आंसर हो जाएगा विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर। अगला एक बच्चा अतीत का समान परिस्थिति में भी की गई अनुक्रियाओं के आधार पर नई स्थिति के प्रति अनुक्रिया करता है, यह किससे संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा सीखने की सादृश्यता नियम। अगला है डैश की प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है, नहीं पूछ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा दूसरों के साथ झगड़ना। अगला है विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शिक्षा उपलब्ध कराई जा कराई जानी चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा अन्य समान बच्चों के साथ। अगला है आकलन को उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए डैश के प्रति सचेत होना चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा शैक्षिक और सशैक्षिक क्षेत्रों में विद्यार्थी के जीव सीखने के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए विविध तरीकों का प्रयोग करना। अगला है डिसलेक्सिया किससे संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा पठन विकार से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए, बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में माता पिता को डैश की भूमिका निभानी चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा अग्रोन्मुखी। अगला है विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा निरंतरता का सिद्धांत। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को किसने बढ़ावा दिया, तो इसका आंसर हो जाएगा गेस्टाल्ट सिद्धांतवादी। अगला है निम्नलिखित में से किस अवस्था में बच्चे अपने समन्वय समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा किशोरावस्था। अगला है बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की गई है, तो इसका आंसर हो जाएगा पियाजे के द्वारा की गई है। अब हम लोग देखते हैं CTET PAPER-1 जो कि जनवरी 2012 में हुई थी। तो पहला क्वेश्चन देखें, एक शिक्षक प्रश्न बनाने के बाद यह जांच करता है कि क्या प्रश्न परीक्षण के विशिष्ट उद्देश्यों की परीक्षा ले रहे हैं, वह मुख्य रूप से प्रश्न की के बारे में चिंतित है, तो इसका आंसर हो जाएगा संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करने में। अगला है विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र का यह दृढ़ विश्वास है कि तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रत्यक्ष महत्वपूर्ण होते हैं। अगला है विद्यालय आधारित आकलन मुख्य रूप से किस सिद्धांत पर आधारित होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बाह्य परीक्षणों की अपेक्षा शिक्षक अपने शिक्षार्थियों की क्षमताओं को बेहतर जानते हैं। अगला है शिक्षार्थी व्यक्तिगत विभिन्नता प्रदर्शित करते हैं अतः शिक्षक को तो इसका आंसर हो जाएगा सीखने के विविध अनुभवों को उपलब्ध कराना चाहिए। अगला है वायगोत्स्की बच्चों को सीखने में निम्नलिखित में से किस कारक की महत्वपूर्ण भूमिका पर बल देते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा सामाजिक। अगला एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों के विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए वैविध्यपूर्ण कार्यों का उपयोग करती है, वह किससे प्रभावित है? तो इसका आंसर हम लोग देखें तो इसका आंसर हो जाएगा सी गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से। अगला है एक शिक्षिका अपने आप से कभी भी प्रश्नों का उत्तर नहीं देती, वह अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए समूह चर्चा और सहयोगात्मक अधिगम अपनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। यह उपागम के सिद्धांत पर आधारित है। तो इसका आंसर हो जाएगा सक्रिय भागीदारिता। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक से संबंधित अधिगम को प्रभावित करने का कारक है? तो इसका आंसर हो जाएगा विषय वस्तु में प्रवीणता। अगला है राज्य स्तर एक एकल गायन प्रतियोगिता के लिए विद्यार्थियों को तैयार करते समय एक विद्यालय लड़कियों को वरीयता देता है, यह दर्शाता है तो हो जाएगा लैंगिक पूर्वाग्रह। अगला है बीजों का बीजों का अंकुरण संकल्पना के शिक्षण की सबसे प्रभावी पद्धति है तो इसका आंसर हो जाएगा विद्यार्थियों द्वारा पौधे के बीज बोना और उसमें अंकुरण के चरणों का अवलोकन करना। अगला देखिए, जब बच्चा फेल होता है तो तात्पर्य है कि तो इसका आंसर हो जाएगा व्यवस्था फेल हुई है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखिए, शिक्षण से अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन हो सकता है तो इसका आंसर हो जाएगा बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर। अगला है समावेशी शिक्षा तो इसका आंसर हो जाएगा कक्षा में विविधता का उत्सव मनाती है। अगला निम्नलिखित में से कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रश्न है तो इसका आंसर हो जाएगा सत्य या असत्य। अगला निम्नलिखित में से कौन सी प्रगतिशील शिक्षा की विशेषता है तो इसका आंसर हो जाएगा समय सारणी और बैठने की व्यवस्था में लचीलापन। अगला है पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के चरणों का अनुसार इंद्रिय गायन संवेदी प्रेरक अवस्था किसके साथ संबंधित है तो इसका आंसर हो जाएगा अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण। अगला है कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है तो इसका आंसर हो जाएगा नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। अगला छोटा शिक्षार्थियों को कक्षा कक्ष में समवयस्कों के साथ अंतःक्रिया करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, जिससे इसका आंसर होगा वह पढ़ने के दौरान सामाजिक कौशल सीख सके। अगला है, जब एक नियोग बच्चा पहली बार विद्यालय आता है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा सहकारी योजना विकसित करने के लिए बच्चों के माता पिता के साथ चर्चा करनी चाहिए। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें तो अगला है, प्रायः शिक्षार्थियों को त्रुटियाँ डैश की ओर संकेत करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा यांत्रिक अभ्यास की आवश्यकता। अगला निम्नलिखित में से कौन सी समस्या समाधान के वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है? तो इसका आंसर हो जाएगा समस्या के प्रति जागरूकता। अगला है, मानव व्यक्तित्व परिणाम है, तो इसका आंसर हो जाएगा आनुवंशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का। अगला है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है क्योंकि, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों की विकास दर भिन्न होती है और भिन्न तरीकों से सीख सकते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का क्षेत्र है? तो इसका आंसर हम लोग देखें ये हो जाएगा भावनात्मक, भावात्मक। अगला है, जब बच्चा कार्य करते हुए उबने लगता है तो इस बात का संकेत है कि हो जाएगा संभवतः कार्य यांत्रिक रूप से बार बार हो रहा है। अगला है, शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण से तात्पर्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा विकास सिद्धांत है? तो इसका आंसर हो जाएगा सभी की विकास दर समान नहीं होती। अगला क्वेश्चन है, मानव विकास के क्षेत्रों में विभाजित किया जा सकता है, जो कि है मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक। अगला, एक शिक्षिका पाठ्य पुस्तक और फल सब्जियों के कुछ चित्रों का प्रयोग करती है और अपने विद्यार्थियों से चर्चा करती है। विद्यार्थी इस जानकारी को अपने पूर्व ज्ञान से जोड़ते हैं और पोषण की संकल्पना को सीखते हैं। यह उपागम डैश पर आधारित है, तो इसका आंसर हो जाएगा ज्ञान के निर्माण। अगला क्वेश्चन देखिए, जब बच्चे की दादी उसे अपनी माँ की गोद से लेती है तो बच्चा रोने लगता है। बच्चा किसके कारण रोता है? तो इसका आंसर हो जाएगा संवेगात्मक दुश्चिंता के कारण रोता है। अगला हम लोग देखिए सीटेट PAPER-1 नवंबर 2012 में ये एग्जाम हुई थी। तो पहला है, बहुबुद्धि सिद्धांत निम्नलिखित निहितार्थ देता है सिवाय, तो इसका आंसर हम लोग देखिए हो जाएगा पहला, बुद्धि प्रक्रमण संक्रियाओं का एक विशिष्ट समुच्चय जिसका उपयोग एक व्यक्ति द्वारा समस्या समाधान के लिए किया जाता है। अगला है, 16 वर्षीय बच्चा बुद्धि लब्धि परीक्षण में 75 अंक प्राप्त करता है, उसकी मानसिक आयु कितने वर्ष होगी? तो इसका आंसर होगा 12। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने के लिए अधिगम के रूप में अभिप्रेरित करता है? तो इसका आंसर होगा लक्ष्यों को प्राप्त करने में व्यक्तिगत संतुष्टि। अगला है, भाषा के अर्थ में सबसे छोटी इकाई है, तो इसका आंसर हो जाएगा स्वनिम। अगला है, बुद्धि लाभांश समानता डैश रूप से शैक्षणिक निष्पादन से संबंधित होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा उच्च। अगला है, सफल समावेशन को निम्नलिखित आवश्यकता होती है कि सिवाय, तो इसका आंसर हो जाएगा पृथक्करण। अगला है, विद्यालय में नियमित उपस्थिति के लिए वंचित बच्चों को प्रोत्साहित करने का निम्नलिखित में से कौन सा तरीका सर्वाधिक उपयुक्त होगा? तो इसका आंसर हम लोग देखें तो इसका आंसर हो जाएगा सी, आवासीय विद्यालय खोलना। अगला है, विद्यालय में लिंग भेदभाव से बचने के सर्वोत्तम तरीका हो सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षकों द्वारा उनके लिंग पक्षा पक्षपातपूर्ण व्यवहारों का अधिसंज्ञान। अगला है, प्रतिभाशाली विद्यार्थी है, तो इसका आंसर हो जाएगा अपने निर्णयों में आत्मनिर्भर होते हैं। अगला है, शैक्षणिक क्षेत्रों में निष्पादन के आधार पर शैक्षणिक क्षेत्रों में निष्पादन के स्तर को बढ़ाने का उचित स्थापन किस आधार पर किया जा सकता है? तो इसका आंसर होगा यह व्यक्तिक विभिन्नताओं को संतुष्ट करता है। अगला है, चिंतन के सूचना प्रक्रम सिद्धांत निम्नलिखित चरण आते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, पहले पूर्व प्रक्रमण, फिर चौथा श्रेणीकरण, फिर दूसरा प्रतिक्रिया चयन, फिर पहला प्रतिक्रिया क्रियान्वयन। अगला क्वेश्चन है, एक बच्चा जो डैश से ग्रस्त है, शॉक और वाज फिर न्यूक्लियर को अनक्लियर में अंतर नहीं कर सकता, तो इसका आंसर हो जाएगा डिसलेक्सिया कहलाता है। अगला है, सीखने संबंधी नियोगार्थता है समानता है, तो इसका आंसर हो जाएगा उन बच्चों में पाई जाती है विशेषतः जिनके पैतृक अभिभावक इस प्रकार की समस्याओं से ग्रसित ग्रसित होते हैं। अगला है, एक सशक्त विद्यालय अपने शिक्षकों में निम्नलिखित योग्यताओं में से किसे सर्वाधिक बढ़ावा देगा, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रतिस्पर्धात्मक अभिवृत्ति। अगला है, किशोर डैश का अनुभव करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा दुशिक्षा, दुश्चिंता और स्वयं से सरोकार। अगला है, शारीरिक रूप से अक्षम बच्चों को समांतर डैश होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा डिसग्राफिया। अगला है, आंशिक पुनर्बलन, तो इसका आंसर हो जाएगा सतत पुनर्बलन की अपेक्षा अधिक प्रभावी होता है। अगला वाइगोत्स्की के सिद्धांत का निहितार्थ है, तो इसका आंसर हो जाएगा सहयोग सहयोगात्मक समस्या समाधान। अगला है, मोनिका जो गणित की शिक्षिका है, राधिका से एक प्रश्न पूछती है। राधिका से कोई उत्तर न मिलने पर वह तुरंत मोहन से दूसरा प्रश्न पूछती है। जब उसे महसूस होता है कि मोहन उत्तर बताने में संघर्ष कर रहा है तो वह अपने प्रश्न के शब्दों को बदलती है। मोनिका की यह प्रवृत्ति प्रदर्शित करती है कि वह, तो इसका आंसर हो जाएगा मोहन का पक्ष लेकर लिंग भूमिकाओं में रूढ़िवादिता को बढ़ावा दे रही है। अगला क्वेश्चन है, सीखने के लिए आकलन निम्नलिखित ध्यान रखता है सिवाय, तो इसका आंसर हो जाएगा विद्यार्थियों की आवश्यकताएं। अगला, एक समान जुड़वा भाइयों में से एक को सामाजिक आर्थिक रूप से धनाढ्य परिवार द्वारा गोद लिया जाता है और दूसरे को निर्धन परिवार द्वारा। एक वर्ष बाद उसके बुद्धि लभ्यांश के बारे में निम्नलिखित में से क्या अवलोकित होने की सर्वाधिक संभावना है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, सामाजिक आर्थिक स्तर बुद्धि लभ्यांश को प्रभावित नहीं करता। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म गतित कौशल का उदाहरण है, तो इसका आंसर हो जाएगा लिखना। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं समस्या समाधान उपागम का विशेष चिन्ह है, तो इसका आंसर हो जाएगा समस्या कथन में संकेत अंतर्निहित के रूप में दिया होता है। अगला क्वेश्चन है, बच्चों द्वारा की जाने वाली त्रुटियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, तो इसका आंसर होगा यदि एक शिक्षक कक्षा कक्ष में सभी बच्चों को त्रुटियों को सुधारने योग्य नहीं है तो यह संकेत करता है कि शिक्षक शिक्षा की व्यवस्था असफल है। अगला है, प्राथमिक कक्षा में सकारात्मक वातावरण निर्मित करने के लिए एक शिक्षक को हो जाएगा विभेद नहीं करना चाहिए और प्रत्येक बच्चे के लिए समान लक्ष्य सुनिश्चित करने चाहिए।
अगला हम लोग देखिए, अगला है विद्यार्थियों को पोर्टफोलियो के लिए सामग्री का चयन करते समय डैश का जरूर होना चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा विद्यार्थी और समावेशन। अगला नर्सरी कक्षा में शुरुआत करने के लिए कौन सी विषय वस्तु यानी कि थीम सबसे अच्छी है, तो इसका आंसर हो जाएगा मेरा परिवार। अगला वे शिक्षार्थी जो समृद्ध ज्ञान और शैक्षणिक दक्षता की हार्दिक इच्छा प्रदर्शित करते हैं उनके पास होता है, हो जाएगा निष्पादन उपागम अभिविन्यास। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, शिक्षक डैश के अलावा निम्नलिखित सभी को करते हुए समस्या समाधान को विद्यार्थियों के लिए मज़ेदार बना सकता है, तो इसका आंसर होगा जब विद्यार्थी स्वयं से कोई कार्य करने की कोशिश कर रहे हो तो उसमें परिपूर्णता की अपेक्षा करने। अगला है निम्नलिखित में से अंतर्विषयी अनुदेशन का सर्वोत्कृष्ट लाभ यह है कि, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, विद्यार्थियों को सीखे गए नए ज्ञान का बहु संदर्भों में अनुप्रयोग करने और सामान्यीकृत करने का अवसर दिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें सीटेट PAPER-1 जुलाई 2013 का। तो पहला है डैश के अतिरिक्त बुद्धि के निम्नलिखित पक्षों को स्टर्नबर्ग ने डैश थ्री टर्न सिद्धांत में संबोधित किया है, तो इसका आंसर हो जाएगा सामाजिक। अगला है हावर्ड गार्डनर का बुद्धि का सिद्धांत डैश पर बल देता है, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रत्येक व्यक्ति के विलक्षण योग्यताओं। अगला है थ प च ध्वनियाँ है, तो इसका आंसर हो जाएगा सोनिम्स। अगला है कक्षा में जेंडर रूढ़िवादिता से बचने के लिए एक शिक्षक को, तो इसका आंसर हो जाएगा लड़के लड़कियों के एक साथ अपारंपरिक भूमिकाओं में रखना चाहिए। अगला है विद्यार्थी विद्यालय को किसके लिए व्यक्तिगत विभिन्नता को पूरा करना चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा यह समझने के लिए कि क्यों शिक्षार्थी सीखने के योग्य या अयोग्य हैं। अगला है शिक्षार्थियों को व्यक्तिगत विभिन्नताओं को संबोधित करने के लिए एक विद्यालय किस प्रकार का सहयोग उपलब्ध करवा सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बाल केंद्रित पाठ्यचर्या का पालन करना, शिक्षार्थियों को सीखने के अनेक अवसर उपलब्ध कराना। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, सतत और व्यापक मूल्यांकन पर बल देता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सीखने को किस प्रकार अवलोकित, रिकॉर्ड और सुधारा जाए इस पर। अगला क्वेश्चन है विद्यालय आधारित आकलन, तो इसका आंसर हो जाएगा परिचित वातावरण में अधिक सीखने में सभी शिक्षार्थियों की मदद करता है। अगला है सीखने की तत्परता डैश की ओर संकेत करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा सीखने के सात्यक में शिक्षार्थियों का वातावरण संज्ञानात्मक स्तर। अगला है एक शिक्षिका की कक्षा में कुछ शारीरिक विकलांगता वाले बच्चे हैं, निम्नलिखित में से उनके लिए क्या कहना सबसे उचित होगा, तो इसका आंसर होगा मोहन खेल के मैदान में जाने के लिए आप अपनी बैसाखियों का प्रयोग क्यों नहीं करते। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, डैश के अतिरिक्त निम्नलिखित में से सभी के कारण अधिगम अक्षमता उत्पन्न हो सकती है, तो इसका आंसर हो जाएगा सांस्कृतिक कारक। अगला एक समावेशी विद्यालय, तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षार्थियों की क्षमताओं की परवाह किए बिना सभी के अधिगम परिणामों को सुधारने के लिए प्रतिबद्ध होता है। अगला है प्रतिभाशाली शिक्षार्थी को, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ऐसे सहयोग की आवश्यकता होती है जो समानता विद्यालय द्वारा उपलब्ध नहीं कराए जाते। अगला है डैश के कारण प्रतिभाशीलता शालिता होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, अनुवांशिक रचना और वातावरणीय अभिप्रेरणा। अगला है, बच्चों में सीखने और सुनने के लिए अधिगम योग्य वातावरण के लिए निम्नलिखित में से कौन उपयुक्त है? तो इसका आंसर होगा शिक्षार्थियों को कुछ यह छूट देना चाहिए कि क्या सीखना है और कैसे सीखना है। अगला है, गति कौशलों में अधिगम नियोगताएं डैश कहलाती हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा डिस्प्रेक्सिया कहलाती है। अगला है, अधिगम नियोगता, तो इसका आंसर हो जाएगा एक चर अवस्था है। अगला है, डैश के अतिरिक्त निम्नलिखित समस्या समाधान की प्रक्रिया के चरण है। तो इसका आंसर हो जाएगा समस्या का छोटे हिस्सों में बांटना। अगला क्वेश्चन देखिए, एक शिक्षक को डैश, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, जब शिक्षार्थी विचारों को संप्रेषित करने की कोशिश कर रहे हो तो उसे ठीक, उन्हें ठीक नहीं करना चाहिए। अगला है, सीमा परीक्षा में ए प्लस ग्रेड प्राप्त करने के लिए अति इच्छुक है। जब वह परीक्षा भवन में दाखिल होती है तब परीक्षा प्रारंभ होती है। वह अत्यधिक नर्वस हो जाती है, उसके पांव ठंडे पड़ जाते हैं, उसके हृदय अधिक हृदय की धड़कन बहुत तेज हो जाती है, वह उचित तरीके से उत्तर नहीं दे पाती। इसका मुख्य कारण क्या हो सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, शायद वह अकस्मात संवेगात्मक आवेग की सामना नहीं कर सकती। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञानात्मक क्रिया की दी गई सूचना के विश्लेषण के लिए प्रयोग की जाती है, प्रयोग में लाई जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा अंत, अंतर करना। अगला है, राजेश अति लोलुप पाठक है, वह अपनी कोर्स की पुस्तक पढ़ने अतिरिक्त प्राय पुस्तकालय जाता है, भिन्न प्रकरणों पर पुस्तकें पढ़ता है। इतना ही नहीं, राजेश भोजन अवकाश में अपने परियोजनाओं का कार्य करता है। उसे परीक्षाओं के लिए पढ़ने के लिए अपने शिक्षकों अथवा, अथवा अभिभावकों द्वारा कभी कहने की जरूरत नहीं है। वह वास्तव में सीखने का आनंद लेता है और उसे डैश के रूप में सर्वाधिक बेहतर रूप से वर्णित किया जा सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आंतरिक रूप से अभिप्रेरित शिक्षार्थी। अगला है, यदि पूर्व प्राथमिक स्तर पर बच्चों की खोज की करने की अनुमति दे दी जाए तो वे संतुष्ट हो जाते हैं। जब वह हतोत्साहित किया जाता है तो वह व्यथित हो जाते हैं। वह ऐसा डैश के भी प्रेरणा के कारण होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा अपनी उपेक्षा को कम करने। अगला क्वेश्चन है, मानव बुद्धि एवं विकास की समझ शिक्षक को डैश के योग बनाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा विविध शिक्षार्थियों के शिक्षण के बारे में स्पष्टता। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, खेलना संज्ञान और सामाजिक दक्षता के लिए सार्थक है। अगला है, बच्चे के विकास में अनुवांशिकता और वातावरण की भूमिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? तो इसका आंसर होगा समवयस्कों और पितृक का सापेक्ष योगदान योगात्मक नहीं होता। अगला है, समाजीकरण है, तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हम लोग देखें हो जाएगा समाज के मापदंडों के साथ अनुकूलन। अगला है, एक पीटी खेल शिक्षक क्रिकेट के खेल में अपने शिक्षार्थियों के क्षेत्र रक्षण की सुधारना चाहता है। निम्न में से कौन सी युक्ति शिक्षार्थियों को अपना लक्ष्य प्राप्त करने में सर्वाधिक सहायक है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, शिक्षार्थियों को क्षेत्र रक्षण का अधिक अभ्यास करवाना। अगला है, एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों को इस रूप में मदद करना चाहती है कि वह एक स्थिति में अनेक दृष्टिकोणों की सराहना कर सके। वह विभिन्न समूहों में एक स्थिति पर वाद विवाद करने में के अनेक अवसर उपलब्ध कराती है। वाइगोत्स्की के परिप्रेक्ष्य के अनुसार वह शिक्षार्थी विभिन्न दृष्टिकोणों को डैश करेंगे और अपने तरीकों से उस स्थिति में के अनेक परिप्रेक्ष्य विकसित करेंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, आत्मसात। अगला है, सीता ने हाथ से दाल और चावल खाना सीख लिया। जब उसे दाल और चावल दिए जाते हैं तो वह चावल दाल मिलाकर खाने लगती है। उससे चीज़ों को करने के लिए अपनी स्कीमा में दाल और चावल खाने के को कर लिया है। तो इसका आंसर हो जाएगा अनुकूलित कर लिया है। अगला हम लोग देखें सीटेट PAPER-1 फरवरी 2014 के क्वेश्चन। तो पहला है, के मा सी यानी कि सीबीएसई द्वारा अपनाए गए प्रगतिशील शिक्षा के प्रतिमान में बच्चों का समाजीकरण जिस प्रकार किया जाता है उससे अपेक्षा की जाती है। तो इसका आंसर होगा वे सामूहिक कार्य में सक्रिय भागीदारिता का निर्वाह करें तथा सामाजिक कौशल सीखे। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत पर आधारित है? तो इसका आंसर होगा पारस्परिक शिक्षण। अगला एक शिक्षिका अपनी कक्षा से कहती है, सभी प्रकार के प्रदत्त कार्यों असाइनमेंट का निर्माण इस प्रकार किया गया है कि प्रत्येक विद्यार्थी अधिक प्रभावशाली ढंग से सीख सके, अतः सभी विद्यार्थी बिना किसी अन्य सहायता से अपना कार्य पूरा पूर्ण करे। वह कोहलबर्ग की किस नैतिक विकास के चरण की ओर संकेत दे रही है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, औपचारिक चरण चार, कानून और व्यवस्था। अगला है, चौदह वर्षीय देविका अपने आप में पृथक और स्वनियंत्रित व्यक्ति की भावना को विकसित करने का प्रयास कर रही है, वह विकसित कर रही है। तो इसका आंसर हम लोग देखें तो इसका आंसर हो जाएगा बी, स्वायत्तता। अगला है, प्रगतिशील शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जॉन डुई के अनुसार समुचित है? तो इसका आंसर होगा विद्यार्थियों को स्वयं की ही सामाजिक समस्याओं को सुलझाने में सक्षम होना चाहिए। अगला है, भाषा और बोधन से संबंध विकार, तो इसका आंसर हो जाएगा भाषाघात एफेक्सिया। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा आलोचनात्मक दृष्टिकोण से बहुबुद्धि सिद्धांत थ्योरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंस से संबंध नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रतिभाशाली विद्यार्थी प्रायः एक क्षेत्र में ही अपनी विशिष्टता प्रदर्शित करते हैं। अगला है, बहुबुद्धि सिद्धांत को वैध नहीं माना जा सकता क्योंकि इसका आंसर हो जाएगा विशिष्ट परीक्षणों के अभाव में भिन्न बुद्धिमत्ता यानी डिफरेंट इंटेलिजेंस का इंटेलिजेंस का मापन संभव नहीं है। अगला हम लोग देखें, अगला है कक्षा में विद्यार्थियों की व्यक्तिगत विभेद, तो इसका आंसर हो जाएगा लाभकारी है क्योंकि यह विद्यार्थियों की संज्ञानात्मक संरचनाओं को खोजने में अध्यापकों को प्रवृत्त करते हैं। अगला है विद्यालय आधारित आकलन प्रारंभ किया गया था कि ताकि, तो इसका आंसर हो जाएगा सभी विद्यार्थियों के संपूर्ण विकास को निश्चित किया जा सके। अगला हम लोग देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक अन्य विकल्पों का संबंध नहीं है, तो इसका आंसर हम लोग देखिए ये हो जाएगा स्व आकलन के कौशल का प्रतिमानित करना।
अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न अपने विशिष्ट क्षेत्र से ठीक तरह से मिला हुआ है? तो इसका आंसर हम लोग देखें, आंसर होगा डी, निर्धारित कीजिए कि दिए गए मापकों में से कौन सा मापक आपको उत्तर परिणामों का पाने में सर्वाधिक प्रवृत्त कर सकता है, तो विश्लेषण। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी सर्वाधिक प्रभावकारी विधि हो सकती है जो कि इस अपेक्षा की पूरी कर सके कि वंचित विद्यार्थी अपनी भागीदारिता द्वारा सफल हो सके? तो इसका आंसर होगा आप उनकी सफलता हेतु उनकी क्षमता में विश्वास को अभिव्यक्त करें। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, निम्नलिखित में से कौन सा विकासात्मक विकार का उदाहरण नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा पर अभिजात तनाव, पोस्ट ट्यूमेरिक स्ट्रेस। अगला है, बहु शिक्षक शास्त्रीय तकनीकें, वर्गीकृत अधिगम सामग्री, बहु आकलन तकनीकें, अपरिवर्तनीय जटिलता एवं सामग्री का स्वरूप निम्नलिखित में से किससे संबंध है? तो इसका आंसर होगा विभेदित अनुदेशन। अगला है, निम्नलिखित में से प्रभावशाली सॉरी प्रतिभाशाली अधिगमकर्ताओं के लिए क्या समुचित है? तो इसका आंसर होगा अपनी उच्च स्तरीय संवेदनात्मक के कारण वे भी निम्न श्रेणी पा सकते हैं। अगला है, विद्यालय में समावेशन मुख्यतः केंद्रित होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा विशिष्ट श्रेणी वाले बच्चों के लिए सूक्ष्म सूक्ष्मातिक सूक्ष्म प्रावधानों के निर्माण पर। अगला है, बच्चों में सीखे गए निसहायता का कारण है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, इस व्यवहार को अर्जित कर लेना कि वो सफल नहीं हो सकते। अगला है, यदि एक विद्यार्थी विद्यालय में लगातार निम्नतम श्रेणी प्राप्त कर सकता है तो उसके अभिभावक को उसकी सहायता हेतु परामर्श दिया जा सकता है कि, तो इसका आंसर होगा वो अध्यापकों को घनिष्ठ संगति में कार्य करे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से समस्या समाधान को क्या बाधित नहीं करता? तो इसका आंसर हो जाएगा अंतर्दृष्टि, इंसाइट। अगला, एक शिक्षिका पाठ को पूर्व पठित पाठ से जोड़ते हुए बच्चों को सारांश लिखना सिखा रही है, वह क्या कर रही है? तो इसका आंसर होगा वह बच्चों को पाठ समझाने और स्वशैली विकसित करने में सहायता कर रही है। अगला, एक बच्चा अपनी मातृभाषा सीख रहा है और दूसरा बच्चा वही भाषा द्वितीय भाषा में सीख रहा है, तो दोनों निम्नलिखित में से कौन सी समान प्रकार की त्रुटि कर सकते हैं? तो इसका आंसर होगा विकासात्मक। अगला है, परीक्षा में तनाव निष्पित को प्रभावित करता है, यह तथ्य निम्नलिखित में से किस प्रकार से संबंध को स्पष्ट करता है? तो इसका आंसर होगा संज्ञान भावना। अगला है, एक अध्यापक उस बच्चे के साथ परामर्श करते हैं जिसकी निष्पादनात्मकता निष्प्रत्यात्मक प्रगति एक दुर्घटना के पश्चात अनुकूलन अनुकूल नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया विद्यालय में परामर्श के लिए सबसे बेहतर हो सकती है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, वह अपने विचार द्वारा खोज करने हेतु लोगों में आत्मविश्वास का निर्माण करता है। अगला देखिए, एक विद्यार्थी उच्च स्तरीय सृजनशील रंगमंचीय कलाकार बनना चाहता है, उनके उसके लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपाय सबसे कम प्रेरक होगा? तो इसका आंसर हम लोग देखें तो इसका आंसर होगा ए, राज्य स्तरीय प्रतियोगिताओं को जीतने का प्रयास करना ताकि छात्रवृत्ति पाई जा सके। अगला इनमें से कौन सा सिद्धांत कारक यह मत स्पष्ट करता है कि बच्चे अपनी वृद्धि व विकास हेतु कठोर अध्ययन करते हैं? तो इसका आंसर होगा मस्लो, मैस्लो। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व कक्षा में अधिगम हेतु सहायक हो सकता है? तो इसका आंसर होगा अध्यापकों द्वारा बच्चों की स्वायत्तता को बढ़ावा और सहायता देना। अगला परिपक्व विद्यार्थी, तो इसका आंसर हो जाएगा अपने अध्ययन में कभी कभी भावनाओं का सहायता चाहते हैं। अगला है, पूर्व विद्यालय में पहली बार आया बच्चा मुक्त रूप से चिल्लाता है। दो वर्ष पश्चात वही बच्चा जब प्रारंभिक विद्यालय में पहली बार जाता है तो अपना तनाव चिल्लाकर व्यक्त नहीं करता, अपितु उसके कंधे व गर्दन की पेशियाँ तन जाती है। उसके इस व्यवहारिक परिवर्तन में का क्या सैद्धांतिक आधार हो सकता है? तो इसका आंसर होगा कि विभेद एवं एकीकरण के विकास के लक्षण। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका आंसर होगा अनुवांशिक बनावट व्यक्ति की परिवेश की गुणवत्ता के प्रति प्रचुरात्मकता को प्रभावित करती है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, सीटेट PAPER-1 सितंबर 2014 का क्वेश्चन है। तो पहला है, संज्ञानात्मक विकास निम्न में से किसके द्वारा समर्पित समर्थित होता है? तो इसका आंसर हम लोग देखें सी, एक समृद्ध और विविधतापूर्ण वातावरण उपलब्ध कराना। अगला है, मानव विकास है, तो इसका आंसर हो जाएगा मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों। अगला है, प्रकृति पोषण विवाद निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा अनुवांशिकी एवं वातावरण। अगला है, निम्न में से कौन सा समाजीकरण का निष्क्रिय एजेंसी है? तो इसका आंसर हो जाएगा सार्वजनिक पुस्तकालय। अगला, वायगोत्स्की के सिद्धांत में विकास के निम्नलिखित में से कौन से पहलू की उपेक्षा होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा जैविक। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, एक वर्ष तक शिशु जब आंख, कान और हाथों से सोचते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा स्तर शामिल होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा इंद्रजनित ग्राम स्तर। अगला है, रिया कक्षा पिकनिक तय करने हेतु ऋषभ से सहमत नहीं है। वह सोचती है कि बहुमत के अनुकूल बनाने के लिए नियमों का संशोधन किया जा सकता है। यह सहपाठी विरोध पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो इसका आंसर होगा सहयोग की नैतिकता। अगला है, निम्नलिखित में से कौन स्टर्नबर्ग का बुद्धि का त्रिस्तरीय सिद्धांत एक रूप है? तो इसका आंसर हो जाएगा व्यवहारिक बुद्धि। अगला है, किससे सबसे पहले बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया? तो इसका आंसर हो जाएगा एल्फ्रेड बीने। अगला है, ध्वनि संबंधी जागरूकता निम्नलिखित में से किस क्षमता से संबंधित है? तो इसका आंसर होगा ध्वनि संरचना पर चिंतन करना व उससे हेरफेर करना। अगला क्वेश्चन है, कक्षा कक्ष में जेंडर यानी कि लिंग विभेद, तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षार्थियों के हर्षोन्मुख प्रयासों और निष्पादन का कारण बन सकता है। अगला है, निम्न में से कौन सा सीखने की शैली का एक उदाहरण है? तो इसका आंसर होगा चाचू।
चाक्षुष। अगला है, एक शिक्षक कक्षा में कार्य को एकत्र करता है और उसे पढ़ा, पढ़ता है, उसके बाद योजना बनाता है और अगले पाठ को शिक्षार्थियों की आवश्यकता को पूर्ण करने के लिए समायोजित करता है। वह क्या कर रही है, रहा है या रही है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सीखने के लिए आकलन। अगला है, वे शिक्षक जो विद्यालय आधारित आकलन के अंतर्गत कार्य करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा व्यवस्था के लिए स्वामित्व की भावना रखते हैं। अगला है, ग्रेड अंकों कैसे अलग है, तो इसका आंसर हो जाएगा विश्लेषणात्मक। अगला है, छात्राएं, तो इसका आंसर हो जाएगा अपनी उम्र के लड़कों की तरह गणित में अच्छी हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें तो अगला है, शब्दों के अक्षरों के क्रम को पढ़ने में कठिनाई का अनुभव करना और अक्सर चाक्षुष स्मृति का ह्रास से संबंधित है, तो इसका आंसर होगा डिस्लेक्सिया। अगला है, सभी के लिए विद्यालयों में सभी की शिक्षा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रचार वाक हो सकता है, तो इसका आंसर होगा समावेशी शिक्षा। अगला है, प्रवाह पूर्णता, व्याख्या, मौलिकता और लचीलापन डैश के साथ संबंधित तत्व है, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रतिभा। अगला है, प्रतिभाशाली शिक्षार्थियों को डैश से जुड़े प्रश्नों पर अधिक समय देने के लिए कहा जा सकता है, तो इसका आंसर होगा सर्जन। अगला है, गणित में अधिगम नियोक्ताओं का आकलन निम्न में से किस परीक्षण द्वारा सर्वाधिक उचित तरीकों से किया जा सकता है, तो इसका आंसर होगा निदानात्मक परीक्षण। अगला है, सिद्धांत चित्र डैश के द्वारा नवीन अवधारणाओं की समझ बढ़ाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा तर्क तर्कपूर्ण ढंग से सूचनाओं को व्यवस्थित करने का योग्यता बढ़ाते हैं। अगला है, अल्बर्ट बेंडुरा के सामाजिक अधिगम सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा सही है, तो इसका आंसर होगा बच्चों को सीखने के लिए प्रतिरूपण मॉडलिंग का एक मुख्य तरीका है। अगला है, निगमनात्मक तर्कना में शामिल है, तो इसका आंसर हो जाएगा समान से विशिष्ट की ओर तर्कना। अगला क्वेश्चन देखिए, जब बच्चे एक अवधारणा को सीखते हैं और उसका प्रयोग करते हैं तो अभ्यास उसके द्वारा की जाने वाली त्रुटियों को कम करने में मदद करता है, यह विचार डैश के द्वारा दिया जाता है, तो इसका आंसर होगा ई एल थॉर्नडाइक। अगला है, निम्न में से कौन सा कौशल संवेगात्मक बुद्धि के संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा समानुभूति देना। अगला एक आंतरिक बल जो प्रोत्साहित करता है और व्यवहार पर प्रतिक्रिया के माध्यम के बाद करता है, प्रतिक्रिया को विशिष्ट दिशा उपलब्ध कराता है, तो इसका आंसर हो जाएगा अभिप्रेरण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सी शब्दावली प्रायः अभिप्रेरणा के साथ अंतर बदलाव के साथ इस्तेमाल की जाती है, तो इसका आंसर हो जाएगा आवश्यकता। अगला है, डैश प्रेरणाएं अभिव्यक्तियों की संतुष्टिकरण की अवस्थाओं तक पहुँचने और वैयक्तिक लक्षणों को प्राप्त करने की आवश्यकता को संबोधित करती है, तो इसका आंसर होगा भावनात्मक। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक अधिगम को सकारात्मक प्रकार से प्रभावित करता है, तो इसका आंसर होगा अर्थपूर्ण संबंध।
अगला क्वेश्चन हम लोग देखें सीटेट PAPER-1 फरवरी 2015 का। तो पहला है, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो इसका आंसर होगा कक्षा कक्ष का प्रजातांत्रिक परिवेश। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपयुक्त रचनात्मक आकलन कार्य नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा विद्यार्थियों को योग्यता क्रम निर्धारित करना। अगला एक प्रभावशाली अध्यापिका होने के लिए महत्वपूर्ण है, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रत्येक बच्चे के संपर्क में रहना। अगला है, बच्चों के अधिगम की सुगम बनाने के लिए अध्यापकों को एक अच्छे कक्षा कक्षाई परिवेश का सृजन करने की आवश्यकता होती है। इस प्रकार के अधिगम परिवेश की सृजन करने के लिए नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा अध्यापकों के अनुसार कार्य करना। अगला है, लड़कों और लड़कियों के विषय में कुछ कथन नीचे दिए गए हैं, आपके अनुसार इनमें से कौन सा सही है? तो इसका आंसर हम लोग देखें तो इसका आंसर हो जाएगा बी, लड़कों को घर के कामों की सहायता करनी चाहिए। अगला एक बच्चे की कॉफी कॉपी में लिखने के विपरीत छवियां, दर्पण छवि आदि जैसी गलतियां मिलती है, इस प्रकार बच्चा का लक्षण प्रदर्शित कर रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा अधिगम की अशक्तता के। अगला, शिक्षार्थियों के ज्ञान अर्जन में सहायता करने के क्रम में अध्यापकों को किस पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए? तो इसका आंसर होगा शिक्षार्थियों को सक्रिय सहभागिता के लिए शामिल करना। अगला, अध्यापक के दृष्टिकोण के से प्रतिभाशीलता का किसका समायोजन है? तो इसका आंसर हो जाएगा उच्च योग्यता, उच्च सृजनात्मकता, उच्च वचनबद्धता। अगला है एनसीएफ 2005 के अनुसार गलतियां इस कारण से महत्वपूर्ण होती है, तो इसका आंसर होगा ये बच्चे के विचार की अंतर्दृष्टि उपलब्ध कराती है तथा समाधानों का पहचाने में पहचानने में सहायता करती है। अगला हम लोग देखिए, अगला क्वेश्चन है आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन किससे संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, अपसारी चिंतन। अगला है शिक्षक के अध्यापकों द्वारा विद्यार्थियों का आकलन इस अंतर्दृष्टि को विकसित करने के लिए किया जा सकता है। तो इसका आंसर होगा शिक्षार्थियों की आवश्यकता के अनुसार शिक्षण उपागम में परिवर्तन करना। अगला है अधिक अधिगम अनुभवों को अनुभवों को इस प्रकार से आयोजित किया जाना चाहिए जिससे कि अधिगम को सार्थक बनाया जा सके। नीचे दिए गए अधिगम अनुभवों में से कौन सा बच्चों के लिए सार्थक अधिगम को सुगम नहीं बनाता? तो इसका आंसर हो जाएगा विषय वस्तु के केवल याद करने के आधार पर पुनरावृत्ति। अगला है बच्चों को शाब्दिक या गैर शाब्दिक दंड देने का परिणाम होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा उसके स्वयं के प्रति अवधारणा को नष्ट करना। अगला है निम्नलिखित में से कौन प्रारंभिक बाल्यावस्था अवधि के दौरान उन भूमिकाओं एवं व्यवहारों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं जो एक समूह स्वीकार्य है? तो इसका आंसर हम लोग देखें माता पिता एवं भाई बहन। अगला विद्यार्थियों को स्वच्छता के लिए प्रेरित करने हेतु उनसे स्वच्छता समिति का सदस्य बनाना प्रतिबंधित करता है, तो इसका आंसर होगा प्रेरणा की सामाजिक संस्कृति संकल्पनाएं। अगला निम्नलिखित में से कौन सा आयु समूह परिवर्ती बाल्यावस्था श्रेणी के अंतर्गत आता है? तो इसका आंसर हो जाएगा छः से ग्यारह वर्ष। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, अगला है, आर्जव तर्क देता है कि भाषा विकास व्यक्ति के नैसर्गिक प्रवृत्ति से प्रभावित होता है, जो कि जबकि सोनाली महसूस करती कि यह परिवेश से प्रभावित होता है। आजर्व और सोनाली के बीच यह चर्चा किस विषय में है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रकृति तथा पालन पोषण वाद विवाद। अगला है, अध्यापिका ने ध्यान दिया कि पुष्पा अपने आप किसी एक समस्या का समाधान नहीं कर सकती, फिर भी वह एक वयस्क और साथी के मार्गदर्शन की उपस्थिति में ऐसा करती है। इस मार्गदर्शक को कहते हैं। तो इसका आंसर हम लोग देखें, सहारा देना। अगला, अध्यापिका में एक कमेटी के प्रधान को सभापति के स्थान पर समाध्यक्ष लिखा, यह संकेत करता है कि अध्यापिका, इसका आंसर हो देखें, इसका हो जाएगा एक लिंग मुक्त भाषा का प्रयोग कर रही है। अगला सतत एवं व्यापक मूल्यांकन इस किस लिए आवश्यक है? तो इसका आंसर हो जाएगा यह समझने के लिए कि अधिगम किस प्रकार अवलोकन किया जा किया जाता है और दर्ज किया जाता है, सुधार किया जा सकता है। अगला हम लोग देखिए, लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत में कौन सा स्तर नैतिकता की अनुपस्थिति को सही अर्थ में सूचित करता है? तो इसका आंसर हम लोग इसका आंसर हो जाएगा सी, स्तर वन। अगला निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के समाजीकरण के लिए प्रगतिशील मॉडल के संदर्भ में सही नहीं है? तो इसका आंसर हम लोग देखें हो जाएगा बी, बच्चे विद्यालय में बताई गई बातों को स्वीकार करते हैं चाहे उनकी सामाजिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो। अगला अधिगम में आकलन किस लिए आवश्यक होता है? तो इसका आंसर इसका आंसर हो जाएगा प्रेरणा के लिए, सी ऑप्शन। अगला हम लोग देखें, प्रचलित योजनाओं में में नई जानकारी जोड़ने के लिए किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आत्मसातकरण। अगला है, हम सभी अपनी बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि को संदर्भ में भिन्न होते हैं, यह सिद्धांत संबंधित है, ये हो जाएगा व्यक्तिगत भिन्नता से। अगला, वंचित समूहों में विद्यार्थियों को समान विद्यार्थियों के साथ पढ़ाना चाहिए, इसका अभिप्राय है, इसका आंसर होगा समावेशी शिक्षा। अगला है, कोई भी नाराज हो सकता है, यह आसान है परंतु यह सही है व्यक्ति के ऊपर उस सही मात्रा में सही समय पर सही उद्देश्य के लिए तथा सही तरीके से नाराज होना आसान नहीं, यह संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा संवेगात्मक विकास से। अगला क्वेश्चन है, विकृत लिखावट से संबंधित लिखने की योग्यता में कमी किसका एक लक्षण है? तो इसका आंसर हो जाएगा डिसग्राफिया। अगला है, पियाजे के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा? तो इसका आंसर हम लोग देखें सामाजिक अनुभव। अगला, इनमें से कौन सा त्रितंत्रीय सिद्धांत के व्यवहारिक बुद्धि का अभिप्राय नहीं है? नहीं है पूछ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा केवल अपने विषय में व्यवहारिक रूप से विचार करना। अगला क्वेश्चन देखिए, CTET PAPER-1 जो कि सितंबर 2015 में हुआ था। तो पहला क्वेश्चन है, बच्चों में ज्ञान की रचना करने और अर्थ का निर्माण करने की क्षमता होती है, इस परिप्रेक्ष्य में एक शिक्षक की भूमिका है, तो हो जाएगा सुगम्यकर्ता की। अगला, इनमें से कौन सी विशेषता प्रभावित प्रतिभाशाली बच्चों की नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा निम्न औसतीय मानसिक प्रक्रियाएं। अगला है, कोहलबर्ग के सिद्धांत के पूर्व परंपरागत स्तर के अनुसार कोई नैतिक निर्णय लेते समय एक व्यक्ति निम्नलिखित में से किस तरह प्रवृत्त होगा? तो इसका आंसर होगा अंतर्निहित संभावित दंड।
अगला है, शिक्षार्थी और अधिगमकर्ता के व्यक्तिगत विभिन्नताओं के संदर्भ में शिक्षिका को चाहिए तो इसका आंसर हो जाएगा विविध प्रकार की अधिगम परिस्थितियों को उपलब्ध कराना। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा बाल विकास का एक सिद्धांत नहीं है तो इसका आंसर हम लोग देखें तो इसका आंसर हो जाएगा सभी विकास का अधिगम एक समान गति के आगे बढ़ते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा आकलन करने का सर्वाधिक उपयुक्त तरीका है तो इसका आंसर होगा आकलन शिक्षण अधिगम में अंतर्निहित प्रक्रिया है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सृजनात्मकता से संबंधित है तो इसका आंसर हो जाएगा अपसारी चिंतन। अगला है, बच्चों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से किस कथन पर वायगोत्स्की का सहमत होते हैं तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर है बच्चे समवयस्कों और वयस्कों के साथ सामाजिक अंतःक्रियाओं के माध्यम से सीखते हैं। अगला है बच्चे, तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर है डी, जिज्ञासु प्राणी होते हैं और अपने चारों ओर जगत के खोजने के लिए अपने ही तर्कों और क्षमताओं का उपयोग करते हैं। अगला है बच्चों की त्रुटियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है तो इसका आंसर होगा बच्चे की त्रुटियाँ उनके सीखने की प्रक्रिया का अंग है। अगला है अध्यापक को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि उसकी कक्षा के सभी शिक्षार्थी अपने आप को स्वीकृत और सम्मानित समझे। इसके लिए शिक्षक को चाहिए कि वह यह हो जाएगा अपने शिक्षार्थियों की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि की जानकारी प्राप्त करे और कक्षा में विविध मतों को प्रोत्साहित करे। अगला है सुरेश सामान्य रूप से एक शांत कमरे में अकेले पढ़ना चाहता है, जबकि मदन एक समूह में अपने मित्रों के साथ पढ़ना चाहता है। यह उनके विभिन्न कारण है तो इसका आंसर हो जाएगा अधिगम शैली। अगला है भारत के भाषिक विभिन्नता बहुत है। यह संदर्भ में विशेषकर कक्षा वन और टू के प्राथमिक स्तर पर बहुभाषिक कक्षाओं के बारे में सर्वथा उपयुक्त कथन है तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षक को सभी भाषाओं का सम्मान करना चाहिए और सभी भाषाओं के अभिव्यक्ति के लिए बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखें हम लोग, तो अगला क्वेश्चन है प्रकृति पोषण विवाद में प्रकृति का क्या अभिप्राय है तो इसका आंसर हो जाएगा जैविक विशेषताएं और वंशानुक्रम सूचनाएँ। अगला है जनसंचार माध्यम समाजीकरण का एक महत्वपूर्ण माध्यम बनता जा रहा है। नीचे दिए गए कथनों में से कौन सबसे उपयुक्त है तो इसका आंसर हो जाएगा जनसंचार माध्यमों की पहुंच बढ़ रही है और जनसंचार माध्यम के अभिवृत्तियों, मूल्यों और विश्वासों को प्रभावित करता है। अगला है बच्चे किस प्रकार से सीखते हैं कि नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा विषय से सही नहीं है तो इसका आंसर हो जाएगा डी, केवल मतलब बच्चे केवल कक्षा में सीखते हैं। अगला है प्राथमिक विद्यालय शिक्षक को अपने शिक्षार्थियों को अभिप्रेरित करने के लिए निम्नलिखित में से रणनीति को अपनाना चाहिए तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों को उनकी रुचियों के अनुसार अपने लक्ष्य निर्धारित करने और उनके पाने का उद्यम सहायता करना। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा समाजीकरण का एक प्रमुख कारक है तो इसका आंसर हो जाएगा परिवार।
अगला है, बच्चों को समूह कार्य देना एक प्रभावी शिक्षण रणनीति है, क्योंकि तो इसका आंसर हो जाएगा सीखने की प्रक्रिया में बच्चे एक दूसरे से सीखते हैं और परस्पर सहायता भी करते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक औसत बुद्धि वाला बच्चा यदि भाषा को पढ़ने और समझने में कठिनाई प्रदर्शित करता है तो यह संकेत देता है कि बच्चा डैश का लक्षण प्रदर्शित कर रहा है तो इसका आंसर हो जाएगा पठन अक्षमता डिसलेक्सिया। अगला है, शैशवकाल की अवधि है तो इसका आंसर हो जाएगा जन्म से दो वर्ष तक। अगला है, पियाजे के अनुसार दो से सात वर्ष के बीच एक बच्चा संज्ञानात्मक विकास डैश की अवस्था में है तो इसका आंसर हो जाएगा पूर्व संक्रियात्मक। अगला है, विकास डैश से डैश की ओर जाता है तो इसका आंसर हो जाएगा समान से विशिष्ट। अगला है, जब वयस्क सहयोग के संग सामंजस्य कर लेता है तो बच्चे के वर्तमान स्तर के प्रदर्शन को संभावित क्षमता के स्तर को प्रदर्शन की तरफ प्रगति क्रम के सुगम बनाते हैं, इसे क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा सहयोग देना। अगला, नवीन जानकारी को शामिल करने के लिए वर्तमान स्कीमा अवधारणा में बदलाव की प्रक्रिया कहलाती है तो इसका आंसर हम लोग देखें तो इसका आंसर हो जाएगा बी, समायोजन। अगला है, मध्य बाल्यावस्था में भाषा डैश के बजाय डैश हो जा से अधिक है तो इसका आंसर हो जाएगा सामाजिकृत और अहम केंद्रित। अगला है, बाल केंद्रित शिक्षा में शामिल है तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों के लिए हस्तपरक गतिविधियाँ। अगला क्वेश्चन है, कक्षा अध्यापक ने राघव को अपनी कक्षा में अपने कीबोर्ड पर स्वयं द्वारा तैयार किया गया मधुर संगीत बजाते हुए देखा। कक्षा अध्यापक ने विचार किया कि राघव में डैश बुद्धि का उच्च स्तरीय थी तो इसका आंसर होगा संगीतमय। अगला है, जब एक शिक्षक एक समझता है कि स्वाभाविक रूप से लड़के गणित में लड़कियों से अच्छे हैं, यह दर्शाता है कि अध्यापक है तो इसका आंसर हो जाएगा जेंडर पक्षपाती यानी लिंग पक्षपाती। अगला है, समावेशी शिक्षा मानती है कि हमें को अनुरूप बदलना है तो इसका आंसर हो जाएगा व्यवस्था को बच्चे के अनुरूप बदलना है। अगला क्वेश्चन है जो कि सीटेट PAPER-1 फरवरी 2016 का क्वेश्चन है। पहला है, भारत में अधिकांश कक्षाएं बहुभाषी होती हैं और इसके शिक्षक द्वारा डैश के रूप में देखा जाना चाहिए तो संसाधन। अगला है, शिक्षार्थियों द्वारा की गई गलतियां और त्रुटियां तो इसका आंसर हो जाएगा इसके चिंतन को समझने और अवसर के रूप में देखी जानी चाहिए। अगला डैश के विचार से बच्चे सक्रिय सक्रिय ज्ञान निर्माता और नन्हे वैज्ञानिक हैं जो संसार के बारे में सिद्धांतों की रचना करते हैं तो इसका आंसर हो जाएगा पियाजे। अगला है, बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का अर्थ है तो इसका आंसर हो जाएगा चार का बी, बच्चों का अभिव्यक्ति और उसकी सक्रिय भागीदारी को महत्व देना। अगला है, जटिल परिस्थितियों को संसाधित करने में शिक्षक बच्चों को सहायता कर सकते हैं तो इसका आंसर हो जाएगा कार्य को छोटे हिस्सों में बांटने के बाद निर्देश लिखकर।
अगला क्वेश्चन हम लोग देखें तो अगला है, शिक्षार्थियों को यह अपेक्षा करनी चाहिए कि वह ज्ञान को उसी रूप में पुनः प्रस्तुत कर देंगे जिस रूप में उन्हें ग्रहण किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा समर समस्यात्मक, क्योंकि व्यक्ति अनुभवों को व्याख्या करते हैं और ज्ञान को ज्यों का त्यों पुनः उत्पादित नहीं करते। अगला है, जब शिक्षार्थियों को समूह में किसी समस्या पर चर्चा का अवसर दिया जाता है तब उसके सीखने का वक्र, तो इसका आंसर हो जाएगा बेहतर होता है। अगला है, विकास की गति एक व्यक्ति से दूसरे से भिन्न होती है किंतु यह एक नमूने का अनुगमन करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा क्रमबद्ध और व्यवस्थित। अगला है, विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उचित है? तो इसका आंसर हो जाएगा सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करता है। अगला है, व्यक्तियों में एक दूसरे के विभिन्नता क्यों होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा वंशानुक्रम और वातावरण के बीच अनुक्रिया के कारण। अगला है, बच्चे के समाजीकरण में परिवार दस भूमिका निभाता है, तो इसका आंसर होगा मुख्य भूमिका निभाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही मिलान वाला जोड़ा है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, मूल संक्रियात्मक बच्चा साधारण एवं वर्गीकरण करने का योग्य। अगला, एक बच्ची कहती है कि धूप में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं, वह की समझ को प्रदर्शित करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा कारण एवं प्रभाव। अगला है, पियाजे के अनुसार बच्चे का चिंतन वयस्कों को में भिन्न के बजाय भिन्न के होता है और बजाय के, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रकार और मात्रा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एक आधारभूत सहायता का उदाहरण है? तो इसका आंसर हो जाएगा अनुबोधन का और संकेत देना, नाजुक स्थितियों पर प्रश्न पूछना। अगला, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे सीखते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ये वयस्कों और समावयस्कों के साथ परस्पर क्रिया से। अगला है, कोहलबर्ग ने प्रस्तुत किए हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा नैतिक विकास के चरण। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति बाल केंद्रित कक्षा कक्ष को प्रदर्शित कर रही है? तो इसका आंसर हो जाएगा कक्षा जिसमें शिक्षार्थी समूह में बैठे हैं, शिक्षिका बारी बारी से प्रत्येक समूह में जा रही है। अगला है, बुद्धि है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सामर्थ्यों का एक समुच्चय। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें तो अगला है, भाषा विकास के लिए प्रारंभिक बचपन का काल होता है, तो इसका आंसर हम लोग देखें अति संवेदनशील। अगला क्वेश्चन है, एक सह शिक्षा कक्षा में लड़कों से शिक्षण की एक कहता है कि लड़के बनो और लड़कियाँ जैसा व्यवहार मत करो, यह टिप्पणी है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, लड़के लड़कियों में भेदभाव की रूढ़िबद्ध रूढ़िबद्ध धारणा प्रकट करना है। अगला है, आकलन है, तो इसका आंसर हो जाएगा सीखने में सुधार का एक तरीका। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन समावेशन का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा वह यह एक दर्शन है कि सभी बच्चों को नियमित विद्यालय प्रणाली के समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है। अगला है, वंचित वर्ग के पृष्ठभूमि में बच्चों को शिक्षा प्रदान करने के लिए शिक्षक को चाहिए कि, तो इसका आंसर होगा उनके बारे में अधिक जानकारी जुटाने का प्रयास करें और उन्हें कक्षा में होने वाली चर्चा में शामिल करें। अगला है, निम्नलिखित में से कौन व्यवहार बच्चों का अधिगम नियोक्ता की पहचान करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी को डी, वाज को सौ और इक्कीस को बारह लिखना। अगला है, एक बच्चा जो आंशिक रूप से देख सकता है तो इसका आंसर हम लोग देखें तो इसका आंसर हो जाएगा सी, विशेष प्रावधान करते हुए उसे नियमित विद्यालय में रखना चाहिए। अगला है सीखना तो इसका आंसर हो जाएगा सीखने वाले के संवेगों के प्रभावित होता है। अगला अपने चिंतन में अवधारणात्मक परिवर्तन लाने हेतु शिक्षार्थियों के सक्षम बनाने के शिक्षिका को हो जाए, इसका आंसर हम लोग देखें तो इसका आंसर होगा स्पष्ट और आश्वासन करने वाली व्याख्या देनी चाहिए तथा शिक्षार्थियों के साथ चर्चा करनी चाहिए। अगला है, प्राथमिक विद्यालय के कक्षा कक्ष के संदर्भ में प्रक्रियाबद्धता का क्या अर्थ है? तो इसका आंसर हो जाएगा जाँच पड़ताल करना, प्रश्न पूछना और वाद विवाद। अगला है, बच्चे तब सर्वाधिक सृजनशील होते हैं जब वे किसी गतिविधि में भाग लेते हैं तो इसका आंसर हो जाएगा अपनी रुचि से। अगला क्वेश्चन है जो कि सीटेट PAPER-1 सितंबर 2016 का है। पहला है, लेव वाइगोत्स्की के समाज संरचना सिद्धांत में दृढ़ विश्वास रखने वाले शिक्षक के नाते आप अपने बच्चों के आकलन के लिए निम्नलिखित में से किस विधि को वरीयता देंगे? तो इसका आंसर होगा सहयोगी प्रोजेक्ट। अगला है, अपनी कक्षा के वैयक्तिक विभिन्नताओं से निपटने के लिए शिक्षक को चाहिए कि, तो इसका आंसर होगा बच्चों के बातचीत करें, उसके दृष्टिकोण को महत्व दें। अगला आकलन उद्देश्यपूर्ण होता है यदि, तो इसका आंसर हो जाएगा इससे विद्यार्थियों और शिक्षकों को प्रति पुष्टि फीडबैक प्राप्त हो। अगला है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या के रूपरेखा एनसीएफ 2005 के अनुसार शिक्षक की भूमिका है, तो इसका आंसर हो जाएगा सुविधादाता। अगला है, अनुसंधान सुझाते हैं कि एक विविध कक्षा में अपने विद्यार्थियों की शिक्षिका की अपेक्षा विद्यार्थियों का अधिगम हो जाएगा पर महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ती है। अगला है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की को शामिल करना, तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डी, शिक्षक के प्रति दृष्टिकोण विषय वस्तु धारणा परिवर्तन की अपेक्षा रखता है। अगला है, विविध प्रकार की सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के बच्चों को युक्त कक्षा की सभी विद्यार्थियों को अधिगम अनुभवों को बढ़ाती है यह कथन, तो इसका आंसर हो जाएगा सही, क्योंकि बच्चे अपने साथियों से अनेक कौशल सीखते हैं। अगला है, सुनने में असमर्थ बच्चा, तो इसका आंसर हो जाएगा नियमित विद्यालय में बहुत अच्छा कर सकता है यदि उसे उपयुक्त सुविधा और साधन उपलब्ध कराए जाए। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता प्रतिभावान शिक्षार्थी की है, तो इसका आंसर हो जाएगा यदि कक्षा में गतिविधियाँ अधिक चुनौतीपूर्ण नहीं होती तो वह कम प्रेरित अनुभव करता और उब जाता। अगला है, एक शिक्षिका अपनी प्राथमिक कक्षा में प्रभावी अधिगम को बढ़ा सकती है, तो इसका आंसर हो जाएगा विषय वस्तु को विद्यार्थियों को जीवन के साथ संबंधित करके। अगला क्वेश्चन है, बच्चों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है, तो इसका आंसर हम लोग देखें तो इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी कि बच्चे समस्या समाधान करता है। तीसरा, बच्चे वैज्ञानिक शोध करता है। चौथा, बच्चे पर्यावरण के सक्रिय अन्वेषण है। अगला, निम्नलिखित में से संप्रयात्मक विकास को प्रोत्साहित देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि सबसे प्रभावी है? तो इसका आंसर हो जाएगा विद्यार्थियों को बहुत से उदाहरण देना और उन्हें तर्क शक्ति का उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित करना। अगला, प्राथमिक विद्यालय के बच्चे उस वातावरण में सबसे प्रभावी ढंग से सीखेंगे तो इसका आंसर होगा जहाँ उसकी संवेगात्मक आवश्यकताओं की पूर्ति होती है और वे अनुभव करते हैं कि वे महत्वपूर्ण है। अगला है, एक बच्चा खिड़की के सामने एक कौवे को उड़ता देखता है और कहता है यह पक्षी, इससे बच्चे के विचार विचार में बारे में क्या पता चलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी कि बच्चे की स्मृति पहले से भंडारित होती है, बच्चे में पक्षी की प्रत्यय विकसित हो चुकी है, बच्चे में अपने अनुभव बताने के लिए भाषा के कुछ उपकरणों का विकास कर लिया है। अगला है, कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को कह, क्या कहे कि उनकी भीतरी प्रेरणा के साथ कार्य करने के लिए प्रोत्साहित कर सके? तो इसका आंसर हम लोग देखें, इसका आंसर होगा डी, इसे करने की कोशिश करो तुम सीख जाओगे। अगला क्वेश्चन है, कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को अध्ययन के लिए अध्ययन करने हेतु आंतरिक रूप से उत्प्रेरित करने के लिए कैसे प्रोत्साहित कर सकती है? तो इसका आंसर हो जाएगा व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारित करने और उसमें निपुणता पाने में उन्हें मदद देकर। अगला है, किसी प्रारंभिक कक्षा में प्रभावशाली शिक्षक का उद्देश्य विद्यार्थियों को उत्प्रेरित करना होगा। तो इसका आंसर होगा सीखने के लिए जिससे वे जिज्ञासु बने, सीखने के लिए सीखना पसंद करें। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा अध्यापक कौन सा उदाहरण प्रभावशाली विद्यालय की प्रथा का है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, व्यक्ति सापेक्ष अधिगम। अगला है, विकास का सिर पदामुख दिशा सिद्धांत व्याख्या करता है कि विकास इस प्रकार आगे बढ़ता है। तो इसका आंसर हो जाएगा सिर से पैर की ओर। अगला है, भाषा विकास के लिए सबसे संवेदनशील समय निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसका आंसर होगा प्रारंभिक बचपन का समय। अगला, एक छः वर्ष की लड़की खेलकूद में असाधारण योग्यता का प्रदर्शन करती है, उसके माता पिता दोनों ही खिलाड़ी है, उन्हें प्रशिक्षण प्राप्त करने भेजते हैं और सप्ताहांत में उसे प्रशिक्षण देते हैं। बहुत संभव है कि उसकी क्षमताएं निम्नलिखित दोनों के बीच परस्पर प्रतिक्रिया का परिणाम होगी। तो इसका आंसर हो जाएगा अनुवांशिकता और पर्यावरण। अगला क्वेश्चन देख, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन समाजीकरण के गौण वाहक हो सकते हैं? तो इसका आंसर हम लोग देखें विद्यालय और पास पड़ोस। अगला लेवावस्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण है। तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर है सामाजिक अनुयोगन क्रिया। अगला क्वेश्चन हम लोग देखिए, किसी बच्चे का दिया गया विशिष्ट उत्तर कोहलबर्ग के नैतिक तर्क के सोपानों के विषय वस्तु के किस सोपान के अंतर्गत आएगा? यदि आप ईमानदार हैं तो आपके माता पिता आप पर गर्व करेंगे, इसलिए आपको ईमानदार रहना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, अच्छी लड़का लड़की और लड़का लड़का अनुकूलन। अगला है, जीन पियाजे के अनुसार अधिगम के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षार्थी के द्वारा पर्यावरण की सक्रिय खोजबीन। अगला जीन पियाजे के अनुसार प्रारूप स्कीमा निर्माण वर्तमान योजनाओं के अनुरूप बनाने हेतु नवीन जानकारी में संशोधन और नवीन जानकारी के आधार पर पुरानी योजनाओं में संशोधन के परिणाम के रूप में घटित होता है। इन दो प्रक्रियाओं को जाना जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डी, हो जाएगा समावेशन और समायोजन के रूप में। अगला है, किसी प्रगतिशील कक्षा की व्यवस्था में शिक्षक को ऐसे वातावरण को उपलब्ध कराकर अधिगम को सुगम बनाता है जो, तो इसका आंसर हो जाएगा खोज को प्रोत्साहन देता है। अगला हावर्ड गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत सुझाता है कि, तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षक को चाहिए कि विषय वस्तु को वैकल्पिक विधियों से बढ़ाने के लिए बहुबुद्धियों को एक एक रूपा रूपरेखा की तरह ग्रहण करें। अगला कोई पाँच साल का लड़की की लड़की एक टी शर्ट को तह करते हुए अपने आप से बात करती है। लड़की द्वारा प्रदर्शित व्यवहार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर हम लोग देखें तो इसका आंसर हो जाएगा बी, प्याज जीन पियाजे इसे अहम केंद्रित भाषा कहेंगे और वो लेवावस्की इसकी व्याख्या बच्चे द्वारा निजी भाषा में से अपनी क्रियाओं को नियमित करने का प्रयास के रूप में करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, लिंग है तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सामाजिक संरचना है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखिए, दिसंबर 2018 का है, सीटेट PAPER-1। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन शिक्षक भूमिका का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो इसका आंसर होगा आराम के लिए जगह बनाना जहां बच्चे संवाद और पूछताछ के माध्यम से सीखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कक्षा समृद्ध शिक्षा को प्रोत्साहित करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा वह कक्षा जिसमें खुली गतिविधि कोने हो और विभिन्न प्रकार के बाल साहित्य खुली ताक शेल्फ में रखी हो जो दिन के किसी भी समय प्राप्त किया जा सके। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कक्षा के पाठ्य पुस्तकों की भूमिका का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो इसका आंसर होगा वे कक्षा में उपलब्ध संसाधन और संदर्भ सामग्री में से एक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें तो अगला है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क 2005 ने अपनी समझ से डैश से प्राप्त की है। तो इसका आंसर होगा रचनावाद। अगला, कक्षा में बच्चों को प्रेरित समझा जा सकता है यदि, तो इसका आंसर होगा वे शिक्षक को स्पष्टीकरण प्राप्त करने के लिए प्रश्न पूछते हैं। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चे के अधिगम में सुधार करने के लिए सबसे अधिक उपयुक्त है? तो इसका आंसर होगा शिक्षक को वास्तविक जीवन स्थितियों पर बच्चों को एक दूसरे के साथ बातचीत करने की मदद करनी चाहिए। अगला है, अनुशासन जो अधिगम वातावरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है किस तरह से मदद करता है? तो इसका आंसर होगा बच्चों को अपनी शिक्षा का विनियमित और मॉनिटर करने के लिए। अगला है, अनुवांशिकता और पर्यावरण की भूमिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका आंसर होगा विकास के कुछ पहलू आनुवंशिकता और कुछ अन्य पर्यावरण से अधिक प्रभावित होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार में कहा नहीं जा सकता? तो इसका आंसर हम लोग देखें डी, निरंतर अभ्यास से अधिगम होता है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व संक्रियात्मक विचार की एक सीमा नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रतीकात्मक विचार का विकास।
अगला है, डैश के अलावा निम्नलिखित कारणों में से खेल युवा बच्चों के विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो इसका आंसर होगा यह समय बिताने का सुखद तरीका है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न बच्चों को गंभीर रूप से सोचने के लिए आमंत्रित करता है? तो इसका आंसर होगा विभिन्न तरीकों से हमें इसे कैसे हल कर सकते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प प्रगतिशील शिक्षा का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा करके सीखना, परियोजना विधि, सहयोग से सीखना। अगला प्रगतिशील शिक्षा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन बताता है शिक्षा स्वयं की ही जीवन है? तो इसका आंसर हो जाएगा समूह स्कूलों के स्कूलों में शिक्षा सामाजिक और प्राकृतिक दुनिया का प्रतिबिंब प्रतिबिंबित करे। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें तो अगला है कोहलबर्ग के सिद्धांत के योगदान के रूप में निम्नलिखित में से, से किसे माना जा सकता है? तो इसका आंसर होगा उनके सिद्धांत में संज्ञानात्मक परिपक्वता और नैतिक परिपक्वता के बीच एक सहयोग का समर्थन किया है। अगला निकटवर्ती विकास का क्षेत्र संबंधित संदर्भित करता है तो इसका आंसर हो जाएगा डी एक संदर्भ को जिससे बच्चे सहयोग से सही स्तर के साथ कोई लगभग स्वयं कर सकते हैं। अगला है एक उभयलिंगी व्यक्तित्व है तो इसका आंसर हो जाएगा में आमतौर पर माने गए मर्दाना और स्त्री गुणों का समायोजन होता है। अगला है बच्चे को छोड़कर अन्य सभी द्वारा लिंग भूमिकाएँ ग्रहण करते हैं तो इसका आंसर होगा ट्यूशन। अगला मानकीकृत परीक्षणों के आलोचनाओं में से यह एक है कि तो इसका आंसर हो जाएगा वे मुख्य रूप से मुख्य धारा की संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं, इसलिए पक्षपाती हैं। अगला एकाधिक बुद्धिबानी का सिद्धांत कहता है कि तो इसका आंसर हो जाएगा बुद्धि कई प्रकार की हो सकती है। अगला है शिक्षक सीखने के लिए मूल्यांकन और सीखने का मूल्यांकन दोनों का उपयोग कर सकते हैं तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों की प्रगति और उपलब्धि को स्तर जानने में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सतत और व्यापक मूल्यांकन से संबंधित नहीं है? तो इसका आंसर होगा यह बच्चों को धीमे, खराब और बुद्धिमान के रूप में चिन्हित करने में उपयोगी होता है। अगला है, बच्चों का प्रतिभाशीलता की डैश के कारण हो सकती है तो इसका आंसर होगा अनुवांशिकता और वातावरण के बीच एक अंतःक्रिया। अगला है, सामाजिक आर्थिक रूप में वंचित पृष्ठभूमि में से आने वाले बच्चों की कक्षा के माहौल को आवश्यकता होती है जो तो इसका आंसर होगा उनके सांस्कृतिक और भाषाई ज्ञान को महत्व देता है तथा उनका उपयोग करता है। अगला है, कक्षा में सृजनात्मक और प्रतिभाशाली बच्चों के लिए आवश्यक हस्तक्षेप निर्भर करता है तो होगा शिक्षक द्वारा अनुकूलित और प्रेरण निर्देशन तरीकों से तरीकों के उपयोग पर। अगला क्वेश्चन है, अति संवेदनशील बच्चों को सीखने में मदद करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तरीका उपयुक्त तरीका नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा बेचैन होने पर अक्सर उन्हें फटकार लगाना। अगला है अलग अलग सोच वाले पैटर्न उन बच्चों की पहचान करते हैं जो, इसका आंसर हो जाएगा सृजनात्मक है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक कक्षा में बच्चों के लिए समस्या हल करने का तरीका का वर्णन नहीं कर सकता? तो इसका आंसर हो जाएगा अभिसरण उत्तर वाले प्रश्न पूछना। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा एक संवेग है? तो इसका आंसर हो जाएगा डर।
अगला क्वेश्चन है, एक तीन साल का बच्चा बताता है कि दूध बूथ पर एक मशीन का द्वारा उत्पादन, दूध का उत्पादन होता है। निम्नलिखित में से कौन से बच्चे की समझ का सबसे अच्छा स्पष्टीकरण प्रदान करता है? तो इसका आंसर होगा बच्चे का जवाब दूध बूथ से दूध खरीदने के अनुभव पर आधारित है। अगला हम लोग देखें सीटेट PAPER-1 जुलाई 2019 का क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित प्रश्नों में से उत्तर देने के लिए सही सबसे उपयुक्त विकल्प को चुनना है। तो पहला, निम्नलिखित संरचनाओं में से शिक्षा का अधिकार अधिनियम धारणाओं किसकी वकालत करता है? तो इसका आंसर होगा समावेशी शिक्षा। अगला है, डैश यह विचारधारा है कि सभी बच्चों को एक नियमित विद्यालय व्यवस्था में समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार हो। तो इसका आंसर हो जाएगा समावेशी शिक्षा। अगला है, एक शिक्षक को चाहिए कि, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, एक संप्रेषित करे कि कक्षा कक्ष में सभी संस्कृतियों का सम्मान करती है एवं महत्व देती है। अगला है, बच्चे प्रभावी रूप से सीखते हैं जब, तो इसका आंसर हो जाएगा वे विभिन्न गतिविधियों एवं कार्यों में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं। अगला है, बच्चों का कक्षा में प्रश्न, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, पूछने के लिए प्रेरित करना चाहिए। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य प्रक्रिया नहीं है जिसके द्वारा सार्थक अधिगम घटित होता है? तो इसका आंसर हम लोग देखें तो इसका आंसर हो जाएगा डी, कठिनस्थ एवं स्मरण। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा स्तंभ क और बच्चों का स्तंभ ख में उनकी प्राथमिकता विशेषताओं के सही मिलान प्रस्तुत करता है? तो इसका आंसर हम लोग देखें, इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी कि प्रतिभाशाली शीघ्रता से एवं स्वतंत्र रूप से सीखने का योग्यता। फिर अधिगम, ये हो जाएगा धारा प्रवाह पढ़ने में कमी। अगला हम लोग देखें सृजनात्मकता, तो ये हो जाएगा मूल समस्याओं समाधानों के बारे में सोच सकता है। फिर अगला है यह अवधान की कमी, अति सक्रियता, व्यतिकरण, एडीएचडी, तो इसका आंसर हो जाएगा आसानी से विचलित होने की आदत है। अगला है बच्चों की गलतियाँ, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, अधिगम का एक भाग है जिससे तथा उनके विचारों में एक अंतर्दृष्टि देती है। अगला है मूल्यांकन को, तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक भाग होना चाहिए। अगला संरचनात्मक दृष्टिकोण के अनुसार अधिगम है, तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर है एक सक्रिय एवं सामाजिक प्रक्रिया। अगला है, जब शिक्षक को विद्यार्थी एवं उसकी योग्यताओं के बारे में सकारात्मक विश्वास होता है तब विद्यार्थी डी सीखने के लिए उत्सुक एवं प्रेरित रहते हैं। अगला, एक शिक्षक बच्चों को प्रभावी रूप से समस्या का समाधान करने में सक्षम बनने के लिए किस तरह से प्रोत्साहित कर सकती हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों को समस्या के बारे में सहानुभूत अनुमान लगाने एवं बहुविकल्पों को देखने के लिए प्रोत्साहित करके। अगला है, वह विधियाँ जिसके प्रयोग से विद्यार्थियों का स्व पहल एवं प्रयास शामिल है, निम्न में से किसका उदाहरण है? तो इसका आंसर हो जाएगा अधिगमकर्ता केंद्रित विधि। अगला, नीचे लिखी गई स्थिति किस सिद्धांत पर दर्शाती है? जो विद्यार्थी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते वे महसूस करते हैं कि वे पर्यावरण के रूप में अच्छे नहीं हैं, हतोत्साहित महसूस करते हैं, तब उनमें बिना प्रयास के कार्य को आसानी से छोड़ देने की संभावना है। तो इसका आंसर होगा संज्ञान एवं संवेद अलग नहीं है।
अगला है, निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक समाजीकरण का माध्यम है? तो इसका आंसर हो जाएगा परिवार। अगला क्वेश्चन है, जीन पियाजे सिद्धांत का प्रमुख प्रस्ताव है कि, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों की सोच गुणात्मक रूप से वयस्कों से भिन्न होती है। अगला है जेंडर, तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा बी, एक सामाजिक संरचना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विकास के व्यापक आयामों की सही पहचान करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और संवेगात्मक। अगला है बुद्धि के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, बुद्धि बहुआयामी है, जिसमें बुद्धि परीक्षणों के द्वारा पूर्ण रूप से परिमेय न की जाने वाली योग्यताएं शामिल है। अगला है प्रगतिशील शिक्षा में बच्चों को किस तरह से देखा जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, सक्रिय अन्वेषणों के रूप में। अगला क्वेश्चन है लेवावस्की के अनुसार अधिगम, तो इसका आंसर होगा एक सामाजिक गतिविधि है। अगला निम्नलिखित में से कौन सा पूर्ण क्रियात्मक अवस्था काल के बच्चे को विश्लेषित करता है? तो इसका आंसर होगा विचारों का अनुक्रमणीयता। अगला है बच्चों और उनके अधिगम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डी, सभी बच्चे सीखने के लिए स्वाभाविक रूप से प्रेरित होते हैं तथा सीखने में सक्षम हैं। अगला क्वेश्चन है, चालक विकास की दर में व्यक्तिगत विविधता होती है, फिर भी चालक विकास का क्रम डैश तक होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, अपरिष्कृत स्थूल चालक विकास, परिष्कृत सूक्ष्म चालक विकास। अगला है वह अवधि जो वयस्कता के संक्रमण की पहल करती है उसे क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा किशोरावस्था। अगला है जीन पियाजे के अनुसार बच्चे, तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर है डी, ज्ञान को सक्रिय रूप से संरक्षित करते हैं जैसे जैसे वे दुनिया में व्यवहार कौशल का प्रयोग करते हैं तथा अन्वेषण करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, मौखिक संवाद जो बच्चे अपने आप में करते हैं उन्हें लेवावस्की क्या कहते हैं? तो इसका आंसर होगा व्यक्तिगत वार्ता। अगला है खिलौने, पहनावे की वस्तुएं, घरेलू सामग्रियां, व्यवसाय एवं रंगों के विशिष्ट लिंग के साथ संबंधित करना क्या प्रदर्शित करता है? तो इसका आंसर होगा जेंडर रूढ़िवादिता। अगला एक प्रारंभिक कक्षा कक्ष में एक बच्ची अपने साथ जो अनुभव लाती है, तो इसका आंसर हो जाएगा उन्हें शामिल कर उनका संचय करना चाहिए। अगला एक बच्चा तर्क प्रस्तुत करता है कि हिंज को दवाई की चोरी नहीं करनी चाहिए, वह दवाई जो उसकी पत्नी की जान बचाने के लिए जरूरी है, क्योंकि यदि वह ऐसा करता है तो उसे पकड़ा जाएगा, जेल भेज दिया जाएगा। कोहलबर्ग के अनुसार वह बच्चा नैतिक समझ से किस अवस्था के अंतर्गत आता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, दंड और आज्ञा पालन अभिविन्यास। अगला क्वेश्चन देखिए सीटेट PAPER-1 दिसंबर 2019 का। तो पहला क्वेश्चन है भाषा के अर्जन एवं विकास के सर्वाधिक संवेदनशील अवधि कौन सी है? तो इसका आंसर होगा प्रारंभिक बालावस्था। अगला निम्नलिखित में से कौन सी लॉरेंस कोहलबर्ग द्वारा प्रस्तावित नैतिक विकास की अवस्था है तो इसका आंसर हो जाएगा सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास। अगला है, कक्षा में परिचर्चा के दौरान यह शिक्षक प्रायः लड़कियों की तुलना में लड़कों पर अधिक ध्यान देता है, यह किसका उदाहरण है? तो इसका आंसर होगा जेंडर पक्षपात। अगला है, बच्चों में जेंडर रूढ़िवादिता एवं जेंडर भूमिका अनुरूपता को कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति प्रभावशाली है? तो इसका आंसर होगा जेंडर पक्षपात के बारे में परिचर्चा। अगला है, निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने बच्चों के ज्ञान के सक्रिय जिज्ञासु के रूप में देखते हुए उनके चिंतन पर सामाजिक एवं सांस्कृतिक विषय वस्तुओं को प्रभाव को महत्व दिया? तो इसका आंसर हो जाएगा लेवावेस्की। अगला है, जिंग सा पहेली को करते समय पाँच वर्ष की नजमा स्वयं से कहती कि नीला टुकड़ा कहाँ है? नहीं, यह बाला नहीं, गाढ़े रंग वाला जिससे यह जूता पूरा बन जाएगा। इस प्रकार की वार्ता को वायगोत्स्की किस तरह से संबोधित करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा व्यक्तिगत वार्ता। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें तो बच्चों को संकेत देता और देना और आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो पार यानी ढांचा। अगला है, निम्नलिखित व्यवहारों में से कौन सा जीन पियाजे द्वारा प्रस्तावित मूल संक्रियात्मक अवस्था का विश्लेषित करता है? तो इसका आंसर होगा संरक्षण कक्षा समावेशन। अगला है, बच्चों को संज्ञानात्मक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी पियाजे की संरचना है? तो इसका आंसर होगा स्कीमा। अगला है, आकलन का प्राथमिक उद्देश्य क्या होना चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा संबंधित अवधारणाओं के बारे में बच्चों की स्पष्टता तथा भ्रांतियों को समझना। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सी बुद्धि के बारे में सही है? तो इसका आंसर हम लोग देखें तो डी, बहुबुद्धि बहुआयामी, बुद्धि बहुआयामी है और जटिल योग्यताओं का एक समूह है। अगला है, रूही हमेशा समस्या से एकाधिक समाधानों के बारे में सोचती है, इनके काफ़ी समाधान मौलिक होते हैं। रूही किन गुणों का प्रदर्शन कर रही है? तो इसका आंसर हो जाएगा सृजनात्मक विचारक का। अगला क्वेश्चन है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में वंचित समूह में संबंधित विद्यार्थियों के द्वारा सहभागिता कम होने की स्थिति में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा अपनी शिक्षण पद्धति पर विचार करना चाहिए तथा बच्चों की सहभागिता में सुधार करने के लिए नए तरीके ढूंढने चाहिए। अगला है, एक समावेशी कक्षा में एक शिक्षक को विशिष्ट शैक्षणिक योजनाओं को तो इसका आंसर होगा सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए। अगला है, पठन वैफल्य यानी डिस्लेक्सिया में बच्चों को प्राथमिक लक्षण क्या है? तो इसका आंसर होगा धारा प्रभाव पढ़ने की अक्षमता। अगला है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो के उल्लेख में की गई समावेशी शिक्षा की अवधारणा निम्नलिखित में से किस पर आधारित है? तो इसका आंसर हो जाएगा अधिकार आधारित मानवतावादी परिप्रेक्ष्य। अगला है, संरचनावादी ढांचे में अधिगम प्राथमिक रूप से है तो इसका आंसर हो जाएगा अवबोधन की प्रक्रिया पर केंद्रित है। अगला है, अनेक घटनाओं के बारे में बच्चों द्वारा बनाए गए सहजानुभूत सिद्धांतों के संदर्भ में यह शिक्षिका को क्या करना चाहिए? तो इसका आंसर होगा प्रतिकूल प्रमाण एवं उदाहरणों के प्रस्तुत करके बच्चों के इस सिद्धांत को चुनौती देनी चाहिए। अगला है, छात्र केंद्रित शिक्षा शास्त्र की क्या विशेषताएं हैं? तो इसका आंसर होगा बच्चों के अनुभवों का प्राथमिकता देना प्रमुखता देना। अगला क्वेश्चन है।
अगला है, संवेग और संज्ञान एक दूसरे से है तो इसका आंसर हो जाएगा सन्निहित है। अगला संरचनावादी सिद्धांतों के अनुसार अधिगम के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है तो इसका आंसर हो जाएगा अधिगम सक्रिय विनियोजन के द्वारा ज्ञान की संरचना की प्रक्रिया है। अगला है, विद्यार्थियों को स्पष्ट उदाहरण एवं गैर उदाहरण देने का क्या परिणाम है तो इसका आंसर होगा अवधारणात्मक परिवर्तनों को प्रोत्साहित करने के लिए यह एक प्रभावशाली तरीका है। अगला है, बच्चों को अधिगम गतिविधियों के में भागीदारी करने के लिए लगातार पुरस्कार देना एवं दंड से प्रयोग करने से क्या प्रभाव पड़ता है तो इसका आंसर हो जाएगा अधिगम में बच्चों को स्वाभाविक और अभिरुचि तथा जिज्ञासा कम होती है। अगला निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा सार्थक अधिगम को बढ़ावा देती है तो इसका आंसर होगा बी, यानी कि सहयोगात्मक अधिगम पर्यावरण, तीसरा सतत और समग्र मूल्यांकन। अगला है, शिक्षक बच्चों की जटिल अवधारणाओं को समझ को किस प्रकार सहज कर सकते हैं तो इसका आंसर होगा अन्वेषण एवं परिचर्चा के लिए अवसर प्रदान करके। अगला क्वेश्चन है, एक प्राथमिक विद्यालय की अध्यापिका बच्चों को एक प्रभावशाली समस्या समाधानकर्ता बनने के लिए किस प्रकार प्रोत्साहित कर सकती है तो इसका आंसर हम लोग देखिए डी, बच्चों को सहजानुभूत सहजानुभूत अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करके तथा उसी पर आधारित विचार मंथन करके। अगला निम्नलिखित अवधि के लिए किससे किसमें शारीरिक वृद्धि और विकास का तीव्र गति से घटित होता है तो इसका आंसर होगा शैशवावस्था प्रारंभिक बाल्यावस्था। अगला निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर है डी, यानी कि विकास सार्वभौमिक है और सांस्कृतिक संदर्भ इसे प्रभावित नहीं करते। अगला है, वैयक्तिक विभिन्नताओं का प्राथमिक कारण क्या है तो इसका आंसर हो जाएगा आनुवंशिकता एवं पर्यावरण के बीच जटिल पारस्परिक क्रिया। अगला निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीय समाजीकरण एजेंसी का उदाहरण है तो इसका आंसर हो जाएगा विद्यालय एवं मीडिया। अगला क्वेश्चन देखिए जो कि CTET PAPER-1 जनवरी 2021 में हुआ था। पहला है, निम्नलिखित प्रश्नों में से उत्तर दीजिए, सबसे उपयुक्त विकल्प को चुनना है। पहला, विविध पृष्ठभूमियों को अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने हेतु एक अध्यापक को, तो इसका आंसर हो जाएगा विविध विन्यासों से उदाहरण लेने चाहिए। अगला है, समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य किया जा सकता है तो इसका आंसर होगा समरूपों का इस्तेमाल को बढ़ावा देकर। अगला, अधिगम कठिनाइयों से जूझते छात्रों की जरूरतों को संबोधित करने के लिए एक अध्यापक को क्या नहीं करने चाहिए तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचनाओं का प्रयोग। अगला, सृजनात्मकता का पहचान का प्रमुख लक्षण क्या है तो इसका आंसर हो जाएगा अपसारी चिंतन। अगला, निम्न में से अध्यापन अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम कौन सा है तो इसका आंसर होगा संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना। अगला है, एक अध्यापिका को दिए गए किसी कार्यकलाप में कार्यकलाप में छात्रों की विभिन्न त्रुटियों का विश्लेषण करना चाहिए क्योंकि इसका आंसर हम लोग देखें, इसका आंसर हो जाएगा डी, त्रुटियों की समझ अध्यापन अधिगम प्रक्रिया के लिए अर्थपूर्ण है। अगला अधिगम की अभिप्रेरणा को किस प्रकार कायम रखा जा सकता है? तो इसका आंसर होगा प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्यों पर जोर देकर। अगला है शर्मिंदगी, तो इसका आंसर होगा का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। अगला है अधिगम का संरचनात्मक विचार के सुझाव देता है कि ज्ञान की संरचना में हो जाएगा बच्चे सक्रिय भूमिका निभाते हैं। अगला है अधिगम के लिए निम्न में से कौन सा धारणा उपयुक्त है? तो इसका आंसर हो जाएगा योग्यता सुधारी है। अगला है निम्न में से कौन सी परिपाटी विद्यार्थियों की संकल्पनात्मक समझ की बढ़ोतरी करने में सहायक है? तो इसका आंसर तो इसका आंसर हो जाएगा बी, अन्वेषण और संवाद। अगला क्वेश्चन है, बच्चों को सीखने में कठिनाई होती है जब, तो इसका आंसर हो जाएगा सूचना अलग अलग टुकड़ों में प्रस्तुत की जाए। अगला अधिगम की सर्वोत्तम अवस्था होती है कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा संतुलित उत्तेजना का कोई भय नहीं। अगला बच्चों के विकास की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस प्रकार प्रतिरूपित किया जा सकता है? तो इसका आंसर होगा अनुवांशिकता एवं पर्यावरण की पारस्परिकता पर। अगला है, एक कार्य के दौरान सियाना स्वयं से बात कर रही है कि वह कार्य पर किस प्रकार प्रगति कर सकती है। लेवावस्की के भाषा और चिंतन सोच के बारे में दिए गए विचारों के अनुसार इस तरह व्यक्तिगत वाक्य क्या दर्शाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, स्वयं नियमन। अगला है, मूल्यांकन पद्धति का लक्ष्य होना चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा विद्यार्थियों की जरूरतें एवं आवश्यकताओं की पहचान करना। अगला है, एक गतिविधि के दौरान छात्रों को संघर्ष करते देख एक अध्यापिका बच्चों को संकेत में को कह, संकेत और इशारे जैसे क्या, क्यों, कैसे प्रदान करने की फैसला लेती है। लेवास्की के सिद्धांत के अनुसार अध्यापिका की यह योजना, तो इसका आंसर होगा अधिगम के लिए पार आधारभूत संरचना का काम करेगी। अगला है, एक खेल क्रिया के दौरान चोट लगने से रोहन रोने लगा। यह देखकर उसके पिता ने कहा, लड़कियों की तरह व्यवहार न करो, लड़के रोते नहीं। पिता का यह कथन, इसका आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा अठारह का सी, लैंगिक रूढ़िवादिता को दर्शाता है। अगला, एक प्रगतिशील कक्षा में, तो इसका आंसर हो जाएगा ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करने चाहिए। अगला है, लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार किसी कार्य को इसलिए करना चाहिए क्योंकि दूसरे इसे स्वीकृति देते हैं, नैतिक विकास के चरण को दर्शाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रथागत। अगला है, बच्चों के समाजीकरण के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा विद्यालय समाजीकरण का एक द्वितीय कारक है और परिवार समाजीकरण का प्राथमिक कारण है। अगला है, बहुबुद्धि का सिद्धांत जोर देता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाएँ हैं। अगला है, जीन पियाजे की संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में विकास का मुख्य गुण क्या होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा विचार सोच में केंद्रीकरण। अगला है, विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा विकास बहुआयामी होता है।
अगला क्वेश्चन है, लेव वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य अधिगम प्रक्रिया में क्या महत्व देता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सांस्कृतिक उपकरणों का। अगला है, जीन पियाजे अपनी संज्ञानात्मक विकास विकास के सिद्धांत में संज्ञानात्मक संरचनाओं को के रूप में वर्णित करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा स्कीमा यानी मनोबंध। अगला, एक समावेशी कक्षा में डैश पर जोर होना चाहिए, तो इसका आंसर हम लोग देखें, हर बच्चे की सामर्थ्य को अधिकतम करने के लिए अवसर प्रदान करने। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, दिव्यांग जन अधिकार अधिनियम दो हज़ार सोलह के अनुसार निम्न में से किस शब्दावली का प्रयोग उपयुक्त है? तो इसका आंसर हम लोग देखें, छात्र जिसे शारीरिक दिव्यांगता है। अगला है, जन्म से किशोरावस्था तक बच्चों में विकास किस क्रम में होता है? तो इसका आंसर हम लोग देखें, संवैधानिक, मूर्त और अमूर्त। अगला, एक प्रगतिशील कक्षा में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस प्रकार देखा जाना चाहिए? तो इसका आंसर होगा अध्यापन अधिगम प्रक्रिया की परियोजना के लिए महत्वपूर्ण। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.